Hi guys, hello and welcome back to my channel love beauty on duty. Guys, आज के इस वीडियो में मैं जिस टॉपिक पर बात करने वाली हूँ वो है पीरियड में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। इस विषय में पपीते का सेवन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अक्सर आपने ये सुना होगा कि पीरियड के दौरान यदि आप अपने खान पान की तरफ ध्यान नहीं देती है तब आप अपने पीरियड को कष्टदायी बना सकते हैं। अच्छे से पीरियड आने के लिए आपका खान पान अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। तो आज के इस वीडियो में मैं जिस टॉपिक पर बात करूंगी वो यही होगी कि पीरियड में पपीता खाने की सलाह है वो क्यों दी जाती है, पीरियड में पपीते का सेवन कब करना चाहिए। कुछ लोगों का ये मानना है कि पपीते का सेवन प्रेगनेंसी में नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे मिसकैरेज का खतरा रहता है। तो इस बात में कितनी सच्चाई है और साथ में ये भी जानेंगे कि पपीता खाने के कितने दिन बाद पीरियड आता है। तो वीडियो बहुत यूज़फुल है महिलाओं के लिए, पूरा ज़रूर देखिएगा वीडियो। अगर आपको थोड़ा भी पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल पर अगर आप पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को भी बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। तो सबसे पहले हम इस टॉपिक पर बात करेंगे कि पीरियड में पपीता खाने की सलाह है वो क्यों दी जाती है। तो पुराने ज़माने से पीरियड के दौरान क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, इन बातों को ध्यान में रखा जाता है। आमतौर पर जब महिला को पीरियड आने में देरी होती है तब उन्हें पपीता खाने की एडवाइस दी जाती है। इरेगुलर पीरियड्स को रेगुलर करने के लिए पपीता खाना बहुत ही फायदेमंद है। पपीता माहवारी के दौरान महिलाओं के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है, ये इसलिए क्योंकि इसमें vitamin A, vitamin C, magnesium, carotene, fibre, potassium, copper, calcium और कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। पीरियड के दौरान महिलाओं को पपीते के सेवन से असहनीय दर्द से राहत मिलती है और यह पीरियड की साइकिलिंग को भी बराबर रखता है, इसलिए महिलाओं को पपीते का सेवन करना चाहिए। अब मैं आप लोगों को ये बता दूं कि पीरियड पे पपीता खाना चाहिए या फिर नहीं खाना चाहिए, तो पपीते का पीरियड की डेट से कोई संबंध नहीं है। कच्चा पपीता हो चाहे पक्का पपीता हो, यह पीरियड की डेट को ना ही आगे बढ़ाते हैं और ना ही पीछे ले जाते हैं। तो यदि किसी महिला की पीरियड अनियमित है तो उस महिला को पक्के पपीते का सेवन करना चाहिए, जिससे उसके पीरियड है वो रेगुलर हो जाएंगे। चलिए अब मैं आप लोगों को ये बताती हूँ कि पपीता खाने से कितने दिन में गर्भपात हो जाता है। पपीता खाने के बाद कभी भी गर्भपात हो सकता है। पपीता खाने के बाद गर्भपात का कोई निश्चित समय नहीं होता है। पपीता खाने के एक दिन बाद भी गर्भपात हो सकता है और पंद्रह दिन बाद भी गर्भपात हो सकता है। पपीते की तासीर गर्म होने के कारण प्रेगनेंसी में पपीता खाने से महिलाओं को बचना चाहिए। कच्चे पपीते का सेवन तो प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को भूलकर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि कच्चा पपीता तो प्रेग्नेंट महिलाओं को खाना सख्त मना होता है।
कच्चे पपीते से तो मिसकैरेज होना लगभग तय होता है। ऐसा इसलिए माना जाता है क्योंकि पपीते के लेटेस्ट में एक प्रकार का एंजाइम होता है। यह एंजाइम गर्भाशय में संकुचन का कारण बनता है। यदि गर्भाशय में संकुचित होता है तो इससे प्रेगनेंसी के दौरान मिसकैरेज का खतरा बना रहता है। तो प्रेगनेंसी के दौरान चाहे पक्का पपीता हो या कच्चा पपीता, नहीं खाना चाहिए। तो पीरियड में पपीते का सेवन कब करना चाहिए? कई बार मासिक धर्म के दौरान पपीते का सेवन करने की वजह से अधिक ब्लड फ्लो होने की समस्या होती है, ऐसा आपने सुना होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। कई सारी महिलाएं ऐसी भी हैं जिन्हें पीरियड के दौरान पपीता खाने से मासिक धर्म की कमजोरी से छुटकारा मिला है, इसलिए आप पीरियड के दौरान पपीते का सेवन कर सकती हैं। लेकिन आपको किसी भी चीज़ का सेवन एक नियमित मात्रा में करना चाहिए, इससे आपको कोई समस्या नहीं होती है। यदि आपका पीरियड सही समय पर हर महीने नहीं आ रहा है तब आप इसका सेवन कर सकती हैं, तब आप कच्चे पपीते का सेवन कर सकते हैं। तो गाइस बस यही था मेरा आज का वीडियो। मैं आशा करूँगी मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।